आखिरकार हिमाचल प्रदेश को सुखविंदर सिंह सुक्खू के रूप में नया मुख्यमंत्री मिल ही गया। हिमाचल प्रदेश कांग्रेस चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष एवं नादौन विधानसभा क्षेत्र से चौथी बार विधायक चुने गए सुखविंदर सिंह सुक्खू प्रदेश के पंद्रहवें मुख्यमंत्री होंगे। शिमला में शनिवार को कांग्रेस विधायक दल की बैठक में मुख्यमंत्री पद के लिए सुखविंदर सिंह सुक्खू के नाम का ऐलान किया गया। चलिए जानते हैं किस तरह एक आम शख्स सीएम की कुर्सी तक कैसे पहुँचा। यूँ तो हिमाचल के नए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का असली राजनीतिक सफर शिमला नगर निगम से शुरू हुआ था। हमीरपुर जिले की नादौन तहसील के सेरा गांव में 26 मार्च 1964 को जन्मे सुखविंदर सिंह सुक्खू के पिता रसील सिंह हिमाचल पथ परिवहन निगम शिमला में चालक थे। माता संसार देई गृहिणी है और सुखविंदर सिंह सुक्खू की पहली से एलएलबी तक की पढ़ाई शिमला में ही हुई है। चार भाई बहनों में सुखविंदर सिंह सुक्खू दूसरे नंबर पर हैं। बड़े भाई राजीव सेना से रिटायर हैं और दो छोटी बहनों की शादी हो चुकी है। 11 जून उन्नीस सौ अट्ठानवे को सुखविंदर सिंह सुक्खू की शादी कमलेश ठाकुर से हुई। इनकी दो बेटियां हैं जो दिल्ली विश्वविद्यालय से पढ़ाई कर रही हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू ने यूं तो एनएसयूआई से राजनीतिक जीवन की शुरुआत की। संजौली कॉलेज में पहले कक्षा के क्लास रिप्रेजेंटेटिव और स्टूडेंट सेंट्रल एसोसिएशन के महासचिव चुने गए। उसके बाद राजकीय महाविद्यालय संजौली में स्टूडेंट सेंट्रल एसोसिएशन के अध्यक्ष चुने गए। 1988 से उन्नीस तक एनएसयूआई के प्रदेश अध्यक्ष बने। उन्नीस में युवा कांग्रेस के प्रदेश महासचिव बने। उन्नीस सौ अट्ठानवे से लेकर 2008 तक युवा कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रहे। नगर निगम शिमला के दो बार चुने हुए पार्षद बने। वहीं 2003, 2007, 2017 और अब 2022 में नादौन विधानसभा क्षेत्र से चौथी बार विधायक चुने गए। 2008 में प्रदेश कांग्रेस के महासचिव बने। 8 जनवरी 2013 से 10 जनवरी 2019 तक प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। अप्रैल 2022 में हिमाचल प्रदेश कांग्रेस चुनाव प्रचार समिति के अध्यक्ष एवं टिकट वितरण कमेटी के सदस्य बने। सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथी रहे पार्षदों का कहना है कि सुखविंदर सिंह ने आम आदमी का जीवन जिया है। ऐसे में उन्हें पता है कि आम जनता की क्या परेशानियां रहती हैं। उन्होंने बताया कि सुक्खू काफी संघर्षशील और मेहनती हैं। सुखविंदर सिंह सुक्खू का कहना है कि प्रदेश की जनता से जो उन्होंने वादे किए हैं, अब उन्हें लागू करने की जिम्मेदारी उनकी होगी। सत्ता केवल सत्ता के लिए नहीं, बल्कि व्यवस्था परिवर्तन के लिए होनी चाहिए। वे हिमाचल की भोली भाली जनता को एक स्वच्छ और ईमानदार प्रशासन देंगे।